RISK है तो इश्क है। ये एक पॉपुलर डायलॉग निकला एक रिसेंट वेब सीरीज से, स्कैम 1992 से। हाल ही में मैंने ये वेब सीरीज देखी, हालाँकि थोड़ा लेट देखी, लेकिन इस वेब सीरीज के बाद हर इंसान स्टॉक मार्केट में आना चाहता है और उसके दिमाग में ये चीज चढ़ी हुई है कि RISK है तभी ही इश्क है। स्टॉक मार्केट में इक्विटी के माध्यम से आप जो भी निवेश करते हो वो केवल आपके portfolio अलोकेशन का एक हिस्सा होना चाहिए। यूजुअली RISK है तो इश्क है, सेंसेक्स लाइफ टाइम हाई, ये सारी चीजें एक ट्रिगर पैदा करती हैं एक आम मिडिल क्लास आपके और मेरे जैसे इंसानों के अंदर, ताकि वो RISK की कैपेबिलिटी को अपनी बढ़ा दे और स्टॉक मार्केट में बिना सोचे समझे इन्वेस्टमेंट को शुरू कर दे। लेकिन मैं इस बात से सहमति बिल्कुल नहीं रखता हूं, क्योंकि मुझे RISK से कोई इश्क नहीं है। यहाँ पर एक अगर मिडिल क्लास इंसान है, उसे इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि मेरे जो portfolio की अलोकेशन है वो किस तरीके की है आज के डेट में। पहले किसी RISK वाले इंस्ट्रूमेंट में निवेश करने से उसे ये ज़रूर देखना चाहिए कि मेरे लाइफ की RISK, मेरे हेल्थ की RISK, क्या वो कवर है कि नहीं है। इसी चीज़ को समझाने के लिए मैं ये वीडियो आपके लिए बना रहा हूं, जहां पर मैं शेयर करूंगा तीन ऐसे इंश्योरेंसेस जो आपको ज़रूर लेने चाहिए या आपके portfolio में ज़रूर होने चाहिए। तो ये इंफॉर्मेटिव वीडियो शुरू करते हैं, आइए मिलकर सीखते हैं। पहला insurance है health insurance. देखिए, इस पेंडेमिक से हमें एक बहुत ही बड़ी सीख मिली है, जहां पर हमें ये समझने मिला है कि हेल्थ के रिलेटेड कभी भी कोई भी इमरजेंसी आ सकती है और एक बड़ा खर्चा हमारे जेब से जा सकता है। इस वजह से health insurance होना बेहद ज़्यादा ज़रूरी है। आज के डेट में फैक्ट्स को ध्यान में रखते हुए 35% से भी कम लोगों के पास हमारे देश में health insurance है, और इसमें मैंने वो आंकड़े भी जोड़ लिए हैं जो किसी सरकारी योजना के माध्यम से health insurance के अंडर कवर होते हैं। ये आंकड़ा बेहद ही ज़्यादा कम है। यहाँ पर जहाँ हेल्थ के ऊपर होने वाले खर्चे डे बाय डे बढ़ते जा रहे हैं, वहाँ पर इतने कम परसेंटेज वाले लोगों को ही केवल health insurance का कवरेज है, जिसमें आप समझ सकते हो कि बाकी जो रिमेनिंग लोग हैं शायद उनमें से आप भी एक हो सकते हो जो health insurance को बिल्कुल इग्नोर कर रहे हैं। अब काफ़ी लोग health insurance इसीलिए भी नहीं लेते हैं कि उन्हें लगता है कि ये काफ़ी महंगा है, एक साथ बारह-पंद्रह हज़ार का प्रीमियम कौन देगा। तो इस चीज़ को Vital बनाता है काफ़ी पर्सनलाइज्ड और अफोर्डेबल भी। यहाँ पर अगर आप 20 लाख रुपए का सम इंश्योर्ड देखते हो तो 3 डिजिट के पेमेंट में आपको वो प्राप्त हो जाता है। उसी के साथ पर्सनलाइज्ड तरीके से आप चुन सकते हो अपने health insurance को, जहां पर कुछ क्रॉनिक डिजीजेस होती हैं जैसे कि डायबिटीज हो गई, हाइपरटेंशन या कोई कार्डियक प्रॉब्लम हो गई, तो उस हिसाब से आप अपना जो प्लान है वो मेडिकल हिस्ट्री के हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हो, पर्सनलाइज कर सकते हो। और मार्केट से इनके प्लान काफी सस्ते हैं। आप अगर को पेमेंट वाला ऑप्शन सिलेक्ट करते हो तो आपका प्रीमियम 70% से भी ज्यादा का कम हो जाता है। और हॉस्पिटल एक्सपेंसेस जैसे कि Covid 19, ambulance charges, day care procedure, pre और पोस्ट हॉस्पिटलाइजेशन भी कवर हो जाता है। सात हज़ार से भी ज़्यादा हॉस्पिटल्स इनके कैशलेस नेटवर्क में मौजूद है। उसी के साथ अनलिमिटेड टेलीवीडियो कंसल्टेशन भी अवेलेबल है और आप फार्मेसी पर 25% का डिस्काउंट भी पा सकते हैं। प्लस आपको एनुअली एक फुल बॉडी हेल्थ चेकअप मिलेगा जिसमें 50 से ऊपर टेस्ट कवर है। आपको एक डेडिकेटेड केयर मैनेजर भी मिल जाता है जिनसे आप प्लान को लेकर, यानी कि परचेस करना है आपको प्लान या क्लेम को लेकर कोई भी आपकी छोटे से छोटी क्वेरी है वो आप कॉल, व्हाट्सएप या एसएमएस के माध्यम से पूछ भी सकते हो। अब क्योंकि Vital ने इस वीडियो को स्पॉन्सर भी किया है तो अगर आप नीचे दी गई लिंक से साइन अप करते हो तो आपको 500 Vital पॉइंट्स भी मिल जाएंगे। एक पॉइंट की वैल्यू होती है एक रुपए के बराबर, तो 500 पॉइंट की वैल्यू हो गई करीबन 500 रुपए के हिसाब से। और इससे आप health insurance का जो प्लान है वो भी बाय कर सकते हो। तो मोटा मोटा अगर शॉर्टकट में समझें तो करीबन एक महीने का जो health insurance का आपका प्लान है वो आपको फ्री में मिल जाता है। ज्यादा जानकारी के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक को आप चेकआउट कीजिए और अपने health insurance को लेने में बिल्कुल भी डिले नहीं कीजिए। दूसरा Must Have insurance जो है वो है term insurance. देखिए, जैसे कि नाम है term insurance, तो ये एक फिक्स्ड पीरियड के लिए रहता है, एक फिक्स्ड टर्म के लिए रहता है। उसमें अगर पॉलिसी होल्डर की मृत्यु हो जाती है तो इंश्योरेंस कंपनी उनके नॉमिनी को, उनके परिवार के सदस्यों को पैसा दे देती है। अब वैसे तो ह्यूमन लॉस का कोई भी रिप्लेसमेंट नहीं है, लेकिन अगर आपके ऊपर आपके परिवार की जिम्मेदारी है, आप एक ऐसे इंसान हो जिस पर पूरा परिवार डिपेंडेंट है, आपके ऊपर फाइनेंशियल लायबिलिटी है जैसे कि home loan, car loan, personal loan या अन्य किसी भी तरीके की लायबिलिटी जिसके वजह से आपके परिवार को आर्थिक समस्या आ सकती है, तो आपको term insurance जरूर कंसीडर करना चाहिए, जरूर लेना चाहिए। term insurance की कॉस्ट काफी रीजनेबल रहती है। यहाँ पर जो प्रीमियम है आपका वो फिक्स्ड रहता है जिस भी टर्म के लिए आप इस पॉलिसी को सिलेक्ट करते हो। term insurance पर मेरे यूट्यूब चैनल पर आपको एक डेडिकेटेड प्लेलिस्ट मिल जाएगी, आप जरूर चेकआउट कीजिए। और ये एक Must Have insurance है। आपके फाइनेंशियल portfolio में term insurance बेहद इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है और वो जरूर होना चाहिए। तीसरा जो Must Have insurance है वो है पीए, पर्सनल एक्सीडेंट। लोग इसको काफी ज्यादा इग्नोर करते हैं। देखिए, पर्सनल एक्सीडेंट के साथ परमानेंट या टेम्पररी डिसेबिलिटी जो एक इंसान के आमदनी में एक डिफरेंस ला सकती है, फर्क ला सकती है, वो भी कवर होते हैं। यहाँ पर अगर क्विकली मैं आपके साथ कुछ फैक्ट्स शेयर करूं, इंडिया में 1200 से भी अधिक रोड एक्सीडेंट्स प्रतिदिन होते हैं, जिसमें से 25% लोग अपने जान से हाथ धो बैठते हैं। तो इस इंश्योरेंस को इग्नोर करना भी बिल्कुल बेवकूफ़ी है।
ये इंश्योरेंस काफ़ी सस्ता आता है, आप अलग से भी ले सकते हो, या तो अगर आपके पास एग्जिस्टिंग term insurance है या आप नया term insurance लेते हो तो उसमें भी आप पीए को यानी कि पर्सनल एक्सीडेंट इंश्योरेंस को ऐड कर सकते हो। अब पर्सनल एक्सीडेंट इंश्योरेंस कवर काम कैसे करता है? देखिए, यदि अगर व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है एक्सीडेंट के वजह से, एक्सीडेंट उसका एक कारण है, तो वो जो सम अश्योर्ड है पीए का वो मिल जाता है नॉमिनी को या तो आपके परिवार को। उसी के साथ परमानेंट डिसेबिलिटी होती है या पार्शियल डिसेबिलिटी होती है, उस सूरत में भी ये कंपनी जो है वो आपको सम अश्योर्ड जो है उसका पैसा आपके नॉमिनी को या आपको प्राप्त करा देती है। और कुछ पर्सनल एक्सीडेंट कवर्स में आपको मंथली इनकम का भी ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा। हालांकि वो एक फिक्स्ड पीरियड के लिए होता है, छोटे पीरियड के लिए होता है, लेकिन वो भी बड़े काम की चीज़ है। अगर कोई पार्शियल या तो परमानेंट डिसेबिलिटी हो जाती है तो उस पैसे को एक इनकम के माध्यम से प्राप्त किया जा सकता है। इंश्योरेंस कंपनियां इस चीज़ का भी प्रोविजन देती है। तो जब भी आप पर्सनल एक्सीडेंट पॉलिसी बाय करें, चाहे एड ऑन कवर के रूप में या तो आप उसे एज अ सोल पॉलिसी भी खरीद सकते हैं, तो टर्म्स एंड कंडीशंस को अच्छे से पढ़ लें, समझ लें कि आखिर क्या बेनिफिट है। अगर किसी को डिसेबिलिटी होती है तो इनकम के रूप में कितने समय के लिए कितना पैसा मिलेगा और लमसम में कितना पैसा मिलेगा। तो ये भी एक Must Have insurance है। तो वैसे तो आपको मार्केट में अन्य तरीके के इंश्योरेंस प्रोडक्ट देखने के लिए मिलेंगे, लेकिन मुझे पर्सनली ऐसा लगता है कि ये तीन इंश्योरेंस तो हर किसी के पास होने चाहिए। अब क्योंकि आपने अपनी जो फिक्स्ड लायबिलिटीज है उन्हें हेज करके रखा है, तो आप रिमेनिंग पैसे पर, यानी कि जो उसके बाद आपको बचता है, वो आप मार्केट रिस्क जैसे प्रोडक्ट्स में इन्वेस्ट करके एक छोटी सी रिस्क ले सकते हो, लेकिन पहले ही रिस्क से इश्क नहीं करना है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो में बताई गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर कर मुझे सिग्नल जरूर दीजिएगा। आपके दोस्त हैं, रिश्तेदार हैं जिन्हें रिस्क से इश्क हो चुका है अभी हाल ही में कुछ दिनों में, तो उनके साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए ताकि वो इंश्योरेंस को इग्नोर ना करें और इसे एक अपने लाइफ की पहली प्रायोरिटी रखें। और अगर आपको इसी तरह के फाइनेंशियल टॉपिक्स पसंद है तो आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो ताकि मेरे आने वाले सारे वीडियोस का अपडेट आप तक आ सके। इस वीडियो में बस इतना ही। अपने हेल्थ का और अपने वेल्थ का जरूर अच्छे से ख्याल रखिएगा।